नमस्कार भाईयों, आज हम बात करेंगे शिक्ष्या पे जिस पे गुजर समाज का बिलकुल भी ध्यान नहीं है शिक्ष्या ही एक मातर ऐसी चीज है जिसे पाकर गुजर समाज आगे बढ़ सकता है माना आज गुजरों के पास पैसा आता जा रहा है लेकिन शिक्ष्या के अभाव में हम उन पैसों का सद्यूप्योग नहीं कर पाई और अपने पैसों से हमने महंगी कारें बंगले आदी खरीद ली बात यहां तक भी ठीक थी लेकिन हमने तो नसों की दुनिया में भी कदम रख लिया जो आगे चल कर बेहत मिरासा जनक साबित होगा क्या इसी दिन के लिए हमारे दादा कोतवाल धन्सिंग गुजर ने हमारे लिए सहीदी दी थी की हम इस रास्ते पर चल पड़े आग जहां दूसरी जातियां उच्छिक्ष्या हासिल करके बड़े-बड़े मुकाम हासिल कर रही है वही गुजर दिल्ली NCRV नोईडा में अपनी बदमासी से अपना सुनहरा केरियर बरबाद कर रहे है आप लोग क्यों नहीं समझते की पढ़ने से ही आपका भला होगा साथियों शिक्षित समाज ही देश में तरक्की कर सकता है और हमें समाज में पहली पुरीतियों को दूर करने तथा अपने बच्चों को उचिक्ष्या दिलाने पर बल देना चाहिए ना कि नकली दिखावा करने पे हवाबादी से दूर रहे नहीं तो आने वाली पीडी पर बहुत गलत परभाव पड़ेगा गुजर समाज का इतिहास उठा कर देख लो हमारे पूर्वजों ने इतने नेक काम किये हैं गुजर भाईयों अपने भार देश के लिए पढ़ाई के साथ-साथ अपने बच्चों को अपने पूर्वजों के इतिहास का भी ग्यान दे ताकि उन्हें भी पता चले कि उन्होंने किसी बहादूर कौम में जन्म लिया है दन दोरत कुछ भी बढ़ सकता है परन्तु शिक्षय नहीं बाटी जा सकती हमें शिक्षय ही आगे बढ़ा सकती है ना कि हवाबाजी ये काम हम सबको मिलकर करना होगा अपने बच्चों को अच्छी शिक्षय वर गुजर इतिहास जरूर बताएं इसके अलावा एक चीज ओर सभी करों में गुजर समराट मिहीर बोजी की एक तस्वीर जरूर लगाएं और मिहीर बोजी क्यों हमें सभी गुजर महापुरूसों के दबे हुई इतिहास को फैलाना है आप लोग खुद सोचके देखें दादा चोदरी श्री कोतवाल धनसिंग गुजर ने पढ़ाई करके ही कोतवादी का पदप्राप किया था वो भी उस जमाने में जब लोगों को ABCD का भी ग्यान नहीं था और अब तो हम लोग 2020 में आ चुके हैं हम लोगों के पास पैसा है फिर भी हम पढ़ाई से दूर भाग रहे हैं सभी से बिलती है कि इसे शेर जरूर करें वीडियो देखने के लिए अब सभी भाईयों का तहे दिल से धन्यवाद वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेर करें और ऐसी ही इंट्रेस्टिक वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें का दिहाने राद किये